हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जेटेट की मान्यता को लेकर क्या बातें कोर्ट में रखी गई है, हाई कोर्ट में सीटेट को लेकर क्या बातें कही गई है, जेटेट पहले होगा या फिर सीटेट को वैलिडिटी देकर यहाँ पे एग्जाम ले लिया जाएगा, जॉब के लिए जो है जो वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। मोटा मोटी तीन बिंदुओं पर हम लोग बात करेंगे। दो न्यूज़पेपर की कटअप आपको यहाँ से, सॉरी कटअप तो नहीं बट कटिंग आपको देखने को मिलेगी। पहला है गांडीव और दूसरा है दैनिक जागरण, जहां से जो है इस खबर को छापा गया है, प्रकाशित की गई है। इस बारे में हम लोग बात करेंगे। उससे पहले अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी हमारे फैमिली में शामिल हो सके, हमारे इस आंदोलन में शामिल होकर इस आंदोलन को सफल बना सके। आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं, जेटेट एग्ज़ाम जो है 2012 और 2016 जो कि यहाँ से आप देख सकते हो आखिरी बार ली गई थी। दोनों के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेने के लिए आपको क्या करना होगा, दोनों के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे ओनली सेवेंटी रुपीज़ में। यहाँ से आपको मेरी ईमेल आईडी दिख रही होगी, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। If your Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से आप मुझे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के लिए इंक्वायरी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले देखिए क्या बातें कही गई है, यहाँ से आप देख पाओगे। हाई कोर्ट ने कहा है भैया 2016 के बाद से क्यों नहीं जेटेट की परीक्षा आप ले लेते हो, राज्य सरकार से जवाब मांगा है। मैं आपको बताऊं, ये पहले भी नहीं लग रहा आपको हो रहा है, ये डेजा वो की आवाज़ आपको साउंड नहीं लग रही है कि ये कुछ हुआ हुआ सा लग रहा है। बार बार हाई कोर्ट सरकार से जवाब दाखिल करने को कहती है, राज्य सरकार मुंह में दही जमाए बैठी है, इसे तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है कि झारखंड में छात्रों के साथ क्या हो रहा है। अब आप बोलोगे कि मैं कुछ ज़्यादा ही हार्श नहीं हो रहा हूँ, हेमंत सोरेन के, हेमंत हेमंत सोरेन के गवर्नमेंट को टारगेट नहीं कर रहा हूँ। देखिए सच्चाई यही है। और मैं कोर्ट से भी सवाल पूछना चाहता हूँ, भैया कितने दिन तक टालोगे, बार बार कोर्ट में जो है आप डेट की हियरिंग को आगे बढ़ा दे रहे हो। मैं मानता हूँ कि प्रोसेस के थ्रू जाना चाहिए, बट आप देखो ना, बिल्कुल क्लियर कट मामला है। 2016 में आखिरी बार जेटेट की परीक्षा ली गई है, इसके बाद जेटेट की परीक्षा क्यों नहीं ली गई है। मोटा मोटी बात है, एनसीटीई जो कि निर्धारित करता है कि हर राज्य में अगर राज्य लेने के इच्छुक है टेट परीक्षा तो वो हर एक साल में कम से कम एक बार तो परीक्षा ले ही सकता है। ये एनसीटी का ले ही सकता नहीं, लेना ही पड़ेगा, ऐसा एनसीटी में रूल है। लेकिन झारखंड सरकार तो कान में तेल डालकर सोई है। एक और इसमें मसला आता है, एनसीटी ने कहा है कि अगर कोई राज्य अपने यहाँ टेट परीक्षा आयोजित करने के जो है सहमत में नहीं, समर्थन में नहीं है, तो ऐसे में क्या किया जाए, ऐसे में सी टेट को वो अपने यहाँ मान्यता दे सकता है। अब कुछ पोंगा पंडित आएंगे नीचे कमेंट सेक्शन में जिन्होंने JTET 2016 किसी तरह से पास कर लिया। जी हाँ, barely they pass this examination and they will Come here in the comment section and verbally abuses us that we are clear this examination, give me naukri, give me some job. अरे भैया जॉब है, भीख नहीं है जो मिल जाएगी तुम्हें, है ना। जेटेट आपने पास कर रखी है तो हम लोगों ने भी सीटेट पास कर रखा है भाई साहब, समझ रहे हो मेरी बात को। और कितने लोगों ने नौकरियां भी कर रखी है ऐसे ऐसे जगहों पे। अगर आप 2016 के बाद से भी बेरोजगार हो तो अपने गिरेबान में झांक लो, तुम्हारे अंदर कुछ ना कुछ कमी है। अब बोलोगे कि 2016 के बाद वैकेंसी क्यों नहीं आई? देखिए, कहीं भी संविधान में या फिर एनसीटी के गाइडलाइन में नहीं लिखा है कि आपको हर साल या 5 साल या 10 साल में शिक्षकों की भर्ती करनी होगी। लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि शिक्षकों की भारी कमी है झारखंड में, ऐसे में भर्ती होनी चाहिए। लेकिन किस बिना पे? क्या सिर्फ और सिर्फ 2016 वाले को मौका दे दोगे और आपका काम निकल जाएगा? तो मैं जेटेट 16 वाले के साथ कहना चाहता हूँ, देखो भैया, तुम्हारे गुदा में है दम तो भाई साहब लड़ो और नौकरी लो। सीधी सीधी बात है। आप नए कैंडिडेट से क्यों डर रहे हो? आपको लग रहा है ना कि आपके अंदर काबिलियत की कमी है, दैट्स वाई आप पिछना जो है पीछे छुपना चाहते हो। 2016 के बाद से वैकेंसी नहीं आई का ढिंढोरा पीट कर, सीधी सीधी बात है ना। अगर आपके अंदर दम है तो आप लड़िए हमारे साथ, क्योंकि 6-7 सालों से वैकेंसी आई नहीं है, ये भी मैं भी मानता हूँ। और जेटेट की परीक्षा भी नहीं हुई है। जेटेट 16 के बाद से 5 से 10 लाख लोगों ने बीएड, डीएलएड, जेबीटी कर रखा है। ये लोग कहाँ जाएंगे भाई साहब? एक बार ना, एक बार वैकेंसी आ जाएगी, मैं आपको लिखित में दे सकता हूं कि 10 साल तक वैकेंसी झारखंड जैसे छोटे राज्यों में नहीं आएगी। ऐसे में सरकार को एक ही बार में 50,000 शिक्षकों की नियुक्ति करनी चाहिए, जिससे JTET 16 वाले का भी कल्याण हो जाए। वो भी नहीं बोल सकते कि हमारी जो है नौकरी नहीं लगी, और जिन्होंने नया बीएड कर रखा है वो भी नहीं बोल सकेंगे कि भाई इतनी वैकेंसी आई थी, आप में काबिलियत नहीं थी, आप जॉब नहीं ले पाए। सीधी सीधी बात है। तो कुल मिलाकर बात है, सरकार को एक जेटेट की परीक्षा लेनी, ले लेनी चाहिए। सीटेट की परीक्षा अगर जेटेट नहीं ले पा रहे हो तो सीटेट को वैलिडिटी कर दो ना, सीधी सीधी बात है। और फिर जेटेट परीक्षा लेने के बाद आप एक मेंस का एग्जाम करा लो और जो पास होता है उनको क्वालिफाई करके एज अ टीचर ज्वाइन करा दो। क्लियर सी बातें हैं, सीधी सीधी बातें हैं। मैंने अपनी बात रखी, बाय the way किसी को तकलीफ हुआ हो कोई बात नहीं है, सबको अपनी जो है बात रखने का अधिकार है संविधान में। आप भी अपने बात को बिल्कुल संविधान के मर्यादा के अंतर्गत रखिए। नीचे कमेंट सेक्शन में मर्यादित टिप्पणी कीजिए, आपको जवाब दिया जाएगा। और JTET 16 वाले खास करके वो बोलना चाहूँगा, जितने भी आपको परेशानी हो रही है, मैं आपका हमदर्द तो नहीं बन सकता, लेकिन आपकी परेशानी से समझ सकता हूँ। लेकिन आप ऐसा समझ लो ना, संविधान में एक बात लिखी गई है कि किसी एक के साथ भी अन्याय नहीं होना चाहिए। तो आप अपने छोटे भाइयों बहनों के साथ अन्याय होता हुआ देखते हुए भी अपने लिए नौकरी की मांग कर रहे हो और बोलते हो जेटेट नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में बताओ, आप अपने बड़े भाई का फ़र्ज़ तो निभा नहीं रहे हो और आप छोटे वाले से कह रहे हो कि भैया बड़े भैया को आगे बढ़ने दो, बड़े बहना को आगे बढ़ने दो, उसके बाद तुम लोग बढ़ जाना। ये तो बहुत ही सरासर नाइंसाफ़ी वाली बात है। बड़े होने का फ़र्ज़ निभाइए और सच्चाई का साथ दीजिए। मैं आपको अपने लिए कुछ नहीं मांग रहा, आप बिल्कुल सच्चाई के साथ रहिए, खड़े रहिए, भगवान आपको भी नौकरी देगा। मुझे पता है JTET 16 वाले में बहुत काबिल लोग हैं जो नौकरी कर लेंगे, जॉब ले लेंगे झारखंड में, लेकिन कुछ ऐसे हैं, मैंने कहा ना, बेयरली जिन्होंने पास करा है एग्ज़ाम, बिल्कुल भी मार्जिनल 90 किसी तरह से खींच तीर के उन्होंने ले आया है, ये कभी जॉब नहीं ले पाएंगे। इन निठल्लों को पता है, कमेंट सेक्शन में हल्ला करो, सरकार पर दबाव बनाओ, किसी तरह से वैकेंसी आ जाएगी, एक बार हम लोग निकल जाएंगे तो गंगा नहा लेंगे। भैया ऐसा होने वाला नहीं है, सारे छोटे भाई सजग हैं और अपने अधिकार के लिए डट कर खड़े हैं। नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर रखिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करेंगे। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.